नवस्कार दोस्तों आपका स्वागत है इस्टडी वी नीरसा चैनल पर मिले बच्चों बहुत सारे लोग जो है फोन करके कह रहे हैं सार एक वीडियो बना दीजिए एजी टीए विकेंसियों के उपर क्या हालत है क्या आएगी की नहीं आएगी बहुत सारे बच्चे कह रहे ह अच्छा तो मैं एक चीज बता दूँ और इस पर वीडियो आपको मिल भी कहा होगा सुवे से कई लोग इस पर वीडियो बना भी चुके होंगे मैं नहीं बनाना चाहता था लेकिन हां बहुत से लोगों ने कहा सार प्लीस बना दीजिए तो देख लीजिए मैं एक चीज आ इतना आप बिल्कुल ध्यान रखना ठीक अब यह सब तुम्हें पढ़ोंगा नहीं जो इंपोर्टेंट चीज है जो आपके लिए ज्यादा इंपोर्टेंट है उस पर सर्चा कर लेते हैं देख लिए दिखा गया है अब इन डेड़ सो अब भरतियों के डाटा के लेन देन को लेकर नए सिरे से प्रक्रिया शुरू की गई है बच्चो अब भरतियों को UPSC के अपसरों ने बताया कि डेड़ सो अब भरतियों का डाटा लेने के लिए UPSC को पत्र भेज दिया गया है एक सब्ता हमें UPSC को पत्र मिल जाएगा और वहाँ से डाटा प्रापत होने के पर भरती का विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा। बहुत बढ़ीया बात है। बहुत अच्छी बात है मेरे बच्चों। अच्छा एक चीज और मैं आपको बता दूँ। चिक है। एक चीज और बता दूँ। देखिए एक चीज़ क्या है देखिए अब ये तो तय है कि पदो पर होगी नहीं भरती 346 ओवे 2022 पेट से तो जो 2023 पेट की उम्मीद लगाया बैठे हैं भाई उनके लिए बहुत बहुत सौरी आगे जब भरती आएंगी तब उसमें आब बैठना क्योंकि बहुत से हमारे पुराने बच्चे बहुत से जो महंती बच्चे इस पे लगाता लगे हुए हैं उनको नौकरी लेना 3446 पदों में भाई लाजमी है वो नौकरी पाएंगे जो लगातार इस पे बने हुए हैं मेरे बच्चो तो इतनी में चीज थी हजार बाइस पेट से ये 3446 पद आएंगे हां एक चीज और बता दे ठीक है देखो जो चीजे किलियर होने में समय लगता है अब कहा गया डेड़ सो बच्चों का कहा एक हपते कंदर तो इसको पत्र भेज दिया रहा लेडी यूपी पीएसी को अब यूपी पीएसी वाले इसका जवाब देंगे उसके तीम दिन के बाद आपकी भरती का विग्यापन जारी कर दिया जाएगा दस से पंदरा दस से पंदरा सेप्टेंबर आपकी विकेंसी मेरे बच्चों आपकी विकेंसी आने के 100% चांस है और एक चीज और मैं बता दूँ मायूस का ताइमत होना क्योंकि ये आपकी विकेंसी है ये 3446 पर ये आपके हैं आपके हैं उसमें से सिर्फ आपको एक लेना है और अपने जीवन को उत्तम बनाना है मेरे बच्चों एक विकेंसी लेकर इस साल इसमें नोकरी लेकर अपने मम्मी पापा का नाम रोशन करना है और हर हालत में करना है दुनिया की कोई ताकत मेरे बच्चों इस बार आपको AGTA बनने की नहीं रोख सकती मेरे बच्चों कुछ भी हो जाए हमको पता है इस बार आप बिलकुल ऐसे पकड़ के AGTA को उठाएंगे और बिलकुल अंदर ले जाएंगे क्योंकि मौका बार बार नहीं आता है ये आपको भी पता है और बहुत पहले जो एक दो नंबर से चूग गए थे वो तो इस बार कसम खा के बैठे हैं कि इस बार दस नंबर अधिक लाएंगे पहली मेरा पहला मेरा सेलेक्शन हो तो मेरे बच्चों हमको पता है आप मेहनती हैं आप नौकरी लेंगे हंडिट परसेंट लेंगे इसमें लेंगे वो भी 10 से 15 सेप्टमबर के मर्द आपको खुसकबरी मिल सकती है मेरे बच्चों इतना आप लोग ध्यानतना स्लेवर्स को कुछ नहीं कहा जा सकता है जब तक कि ओफिस्यल नोटिफिकेशन ना जारी हो क्योंकि देखिए जैसे ही क्या रखा हो क्या पता इनका मूड क्या हो वह तो नोटिफिकेशन आने के बाद ही पता चलेगा ठीक है इतनी बात थी मेरे बच्चों आपको इंफॉर्मेशन मिल गई होगी एक चीज़ों ध्यानतना जो मुद्द्य की बात है ठीक दुनिया में बहुत से लोग बहुत से तरीके के लोग हैं ताना मारने वाला कुछ करने वाला आप उनकी बातों को इगनॉर करिए कोई कुछ कह रहा है सुलीजे आप अपने मिहनत से अपने करमों से उसको जवाब देना तब उसकी सिट्टी पिट्टी कुल मायूस ना हो कोई गलत कदम न उठाना आपकी नौकरी लगेगी देखना 100% लगेगी ना लगे तो कहना कासम खालो लेकिन कासम खालो कि दुनिया की कोई ताकत इस बार AGTA बनने से नहीं रोख सकती कोई भी नहीं रोख सकता चाहे कुछ हो जाए तो लोग तहस नहस करना पड़े इस बार न कुछ्ता कि नमस्कार धनि मात